नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 47 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 47 को। यह आपकी 20 दिसंबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस वर्कशीट में हम हिस्ट्री इतिहास के सेकंड चैप्टर यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति के पहले पार्ट को समझने की कोशिश करेंगे। अगर इस कंप्लीट चैप्टर की बात करेंगे, अगर आप पहली नज़र में इस चैप्टर को एनसीईआरटी की बुक में से देखोगे सरसरी तौर पर, तो आपको लगेगा कि ये चैप्टर काफ़ी लेंथी है, आपको लगेगा कि ये चैप्टर इतना इंटरेस्टिंग नहीं है, आपको लगेगा कि ये चैप्टर बोरिंग है। लेकिन इस चैप्टर को अच्छे से समझोगे तो आपको लगेगा इस चैप्टर में ज़्यादा कुछ है नहीं, बहुत आसान सा चैप्टर है। इसमें क्या क्या दिया गया 1900 से लेकर के मेनली 1930 के बीच में क्या क्या होता है वो मुख्य घटनाएं दी गई है। जिसमें दिया गया 1905 की क्रांति रूस की होती है, उस दौरान ब्लडी संडे खूनी रविवार की घटना होती है, उसके बारे में दिया गया। उसके बाद 1914 से जो प्रथम विश्व युद्ध शुरू होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, तो उसका रूस के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है वो दिया गया। उसके बाद 1917 में रूसी क्रांति हुई थी, वो सब कुछ दिया गया कि क्यों हुई थी, क्या कारण रहे थे, और इन बिटवीन दिया गया कि वहाँ का समाज कैसा था, कौन कौन सी विचारधाराएं थी, और 1917 की क्रांति के बाद रूस में क्या बदला, तो ये सब कुछ दिया गया। जहाँ तक आपके Class 9 SST सामाजिक विज्ञान की बात है, जितने भी आपके चैप्टर्स है टर्म 2 के या टर्म 1 के, सभी चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहे हिंदी इंग्लिश मीडियम में अलग अलग डिस्कस किए हुए, 1 मार्कर, 3 मार्कर, 5 मार्कर, और आपका एग्जाम टोटली उन्हीं में से ही आएगा। ओके, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में class 9th SST social science most important questions की अलग से एक वर्क प्लेलिस्ट मिलेगी, जहां पर आपको वो सभी वीडियोस मिल जाएंगे, मैप वर्क के भी अलग से बने हुए। क्लियर। चलिए आज की इस वर्कशीट की बात करते हैं। तो आज की इस वर्कशीट में हम डिस्कस करेंगे कि रूस में और यूरोप में 1900 के आसपास किस प्रकार की विचारधाराएं थी। ओके, कब की बात करें, 1900 के आसपास की हम बात करें यहाँ पर। क्लियर। तो सबसे पहले वहाँ पर थे पुरातनवादी या कंजर्वेटिव कह लीजिए, इन्हीं को हम रूढ़िवादी कहते हैं। ठीक, अब ये कंजर्वेटिव, पुरातनवादी या रूढ़िवादी कौन से होते हैं? रूढ़िवादी मतलब जो लकीर के फ़कीर होते हैं। लकीर के फ़कीर मतलब कि जो लोग बदलना नहीं चाहते, ये पुरानी चीज़ों से चिपके रहते हैं। ओके, जैसे आप घर में देखते हो कई बार दादू या नानू कह लीजिए, वो आपको बोलते रहते हैं हमारे ज़माने में तो ऐसा होता था, ये चीज़ें ऐसे गलत हो रही है, हमारे ज़माने में इतने किलोमीटर पैदल चल के हम पढ़ने जाते। एग्जाम्पल देना अच्छी बात है, लेकिन नई चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करना, उसे हम बोलेंगे कंजर्वेटिव। ओके, तो उस वक्त एक जो विचारधारा थी वो थे कंजर्वेटिव पुरातनवादी। ये वो लोग थे जो पुरानी चीज़ों को पसंद करते थे, पुरानी परंपराओं को पसंद करते थे, बदलाव नहीं चाहते थे।
हालांकि 19वीं सदी तक आते आते वो इस बात को स्वीकार करने लगे थे कि परिवर्तन तो अवश्यंभावी है, यानी कि परिवर्तन चेंज तो होंगे, जो उनके पुराने विचारों के विपरीत था, जो परिवर्तन का विरोध करते थे। हालांकि ये परिवर्तन का क्या करते थे, विरोध करते थे, यानी कि पुरातनवादी क्या थे, लकीर के फकीर थे पहली चीज़। दूसरा, ये बदलाव नहीं चाहते थे, ये नए परिवर्तनों का विरोध करते थे। हालांकि ये इस बात को समझ गए थे परिवर्तन तो होने, लेकिन फिर भी ये चाहते थे कि परिवर्तन अगर हो तो भी अतीत का सम्मान किया जाए, यानी कि पुरानी चीज़ों में बदलाव नहीं होना चाहिए। ओके, वो चाहते थे कि परिवर्तन है वो धीमी गति से धीरे धीरे होने चाहिए। ये राजतंत्र के पक्ष में थे, यानी कि राजा वाला सिस्टम है, इनको वो ही अच्छा लगता था। चर्च के पक्ष में थे, ओके, जो सामंत थे उनके पास अधिकार थे उनके पक्ष में थे, यानी कि जो भी पुरानी परंपराएं थी, चीज़ें थी, संस्थाएं थी, उनके ये पक्षधर थे, परिवर्तन के ये खिलाफ थे। ये चाहते थे कि अगर परिवर्तन होने भी है तो वो धीमी गति से, क्रमिक रूप से हो। ठीक, तो ये थे कौन से कंजर्वेटिव लोग, किसके पक्षधर थे, राजतंत्र के, राजा के पक्षधर थे। उसके बाद दूसरे थे रेडिकल, आमूल चूल परिवर्तन वाली। अब रेडिकल क्या थे कि ये रेडिकल का अर्थ होता है जो समाज में बदलाव चाहते थे और तुरंत चाहते थे कि कब, अब का अब हो। ओके, क्रांतिकारी किस्म के लोग थे ये, क्लियर। तो रेडिकल्स वो लोग थे, वो विचारधारा थी जो समाज में बदलाव लाना चाहते थे, तुरंत बदलाव लाना चाहते थे, और ये चाहते थे कि अगर बदलाव लाने के लिए क्रांति की आवश्यकता है तो हम क्रांति करेंगे। आबादी में बहुमत के आधार पर शासन चाहते थे, यानी कि चुनाव होना चाहिए, लोकतंत्र होना चाहिए, बहुमत के आधार पर सरकार बननी चाहिए, यानी कि ये राजतंत्र के खिलाफ थे। ठीक, इनमें से बहुत सारे लोगों ने महिला मताधिकार आंदोलन का भी समर्थन किया था, यानी कि ये सार्वभौमिक मताधिकार के भी पक्षधर थे। ये चाहते थे कि सभी लोगों को वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। ये बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। ये इस चीज़ के भी फेवर में थे कि पूरे देश में एक जैसे कानून होने चाहिए, सबको एक समान अधिकार होने चाहिए। ओके, यानी कि ये विशेष अधिकार जो मिले थे उनके ये खिलाफ थे रेडिकल्स। ये निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, परंतु संपत्ति कुछ ही व्यक्तियों के हाथ में हो उसके ये खिलाफ थे। ओके, तो रेडिकल्स क्या थे? रेडिकल्स वो लोग थे जो समाज में बदलाव लाना चाहते थे और तुरंत बदलाव लाना चाहते थे। इनका मानना था कि अगर क्रांति भी करनी पड़े तो वो हम करेंगे। ठीक, ये लोकतंत्र के पक्ष में थे, राजतंत्र के खिलाफ थे, सार्वभौमिक मताधिकार के पक्ष में थे, यानी कि सब लोगों को एक समान वोट डालने का अधिकार होना चाहिए, ये पूरे देश में एक समान अधिकार हो इसके पक्षधर थे, यानी किसी के पास कोई स्पेशल अधिकार नहीं होने चाहिए। और ये भी चाहते थे कि महिलाओं को भी वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। और ये निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, यानी कि निजी संपत्ति होनी चाहिए, लेकिन कुछ ही लोगों के पास प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए कि बाकी भूख मरते रहें और कुछ मजे करते रहें, उस चीज़ के ये खिलाफ थे। ये दूसरी विचारधारा थी। तीसरी विचारधारा थी उदारवादी या फिर लिबरल्स। उदारवादी कौन थे? उदारवादी जैसे नाम से पता चल रहा है, ये भी खुले विचारों के थे। ये भी चाहते थे समाज में बदलाव हो, लेकिन ये क्रांति या तुरंत में नहीं। इनका मानना था कि ये बदलाव हो धीरे धीरे होंगे, ओके, अपने आप कर्मिक तरीके से होंगे। तो उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबर का सम्मान और जगह मिले, यानी कि ये चाहते थे कि धर्मनिरपेक्षता होनी चाहिए, सब धर्मों को एक समान दृष्टि से देखा जाना चाहिए। ये वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के विरोधी थे, यानी कि इनकी तरह ही दोनों में कॉमन क्या था, दोनों ही राजतंत्र के विरोधी थे। ओके, ये राजतंत्र के पक्ष में थे जबकि ये दोनों विरोध में थे। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे। वे भी चाहते थे कि देश में एक संविधान होना चाहिए और जिससे सभी लोगों को लगभग एक समान अधिकार मिले। ये समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित निर्वाचित संसदीय सरकार के पक्ष में थे, यानी कि भी चाहते थे कि लोकतंत्र होना चाहिए, एक चुनी सरकार है वो देश को चलाए। उन्होंने सुप्रशिक्षित और न्यायपालिका का भी पक्ष लिया था। उन्होंने ये भी कहा था कि एक स्वतंत्र न्यायपालिका भी देश में होनी चाहिए। हालांकि दोनों में डिफरेंस क्या था, जो उदारवादी और रेडिकल थे उनके अगर विचारधारा में बात करें तो कुछ चीज़ें तो कॉमन थी, जैसे लोकतंत्र के पक्ष में थे ये भी थे, राजतंत्र के विरोध में ये भी थे और ये भी थे, बदलाव ये भी चाहते थे और बदलाव ये भी चाहते थे। ओके, लेकिन कॉमन चीज़ें तो होगी, अलग क्या थी? अलग ये थी कि ये तुरंत बदलाव चाहते थे, ये चाहते थे कि क्रमिक गति से धीरे धीरे हो। दूसरा, ये सार्वभौमिक मताधिकार के पक्ष में थे, सब लोगों को एक समान वोट डालने का अधिकार मिले, ये इसके पक्ष में नहीं थे। ये चाहते थे कि अभी केवल धनी लोगों को ही वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। तो दो चीज़ें अलग थी, बाकी कॉमन थी इनकी। तो ये तीसरी विचारधारा थी। इसके साथ साथ एक और विचारधारा वहाँ पर आती है यूरोप में और विशेष तौर पर रशिया में, वो थी समाजवाद। अब ये समाजवाद क्या था? समाजवाद एक तरीके का एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है, आर्थिक दर्शन है, जिसका आधार उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व। यानी कि समाजवाद क्या था? एक विचारधारा थी पहली चीज, ठीक, कैसी सामाजिक और आर्थिक विचारधारा थी। अब ये क्या चाहते? ये चाहते थे कि जितने भी उत्पादन के साधन हैं, जैसे कि चाहे खेत हो चाहे उद्योग हो, वो किसके अधीन होने चाहिए? सरकार के अंडर में आने चाहिए, ठीक। सब लोग काम करेंगे, जो जितना काम करेगा उतना उनको वेतन मिल जाएगा। यानी कि इससे क्या होगा, इनको लगता था कि इसी से ही समाज में समानता आ सकती है, अमीर गरीब के बीच का भेदभाव खत्म हो सकता है। ओके, तो ये समाजवादी विचारधारा थी। ये निजी संपत्ति के विरोधी थे, यानी कि किसी के पास पर्सनल प्रॉपर्टी होनी नहीं चाहिए, काम करो पैसे लो और कमाओ और खाओ, बस मौज करो, उसके पक्षधर थे, ठीक। यानी कि ये पूंजीवादी प्रथा के विरोधी थे, निजी संपत्ति के विरोधी थे, और ये चाहते थे कि समाज में आर्थिक समानता होनी चाहिए, अमीर गरीब के बीच का भेदभाव नहीं होना चाहिए। इसलिए ये चाहते थे कि जितने भी उत्पादन के साधन हैं, चाहे वो कारखाने हो चाहे वो खेती हो ज़मीन हो, वो सरकार के अंडर में होनी चाहिए और लोग काम करेंगे और उन्हीं के अनुसार उनको वेतन दिया जाए। ओके, तो ये एक विचारधारा थी समाजवादी विचारधारा, जो समाज से गरीबी, को ख़त्म करने का दावा करती थी। इसकी प्रमुख विशेषता यहाँ नीचे अलग से भी दी गई कि समाजवाद है वो निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों को विरोध करते थे कि किसी के पास पर्सनल प्रॉपर्टी होनी नहीं चाहिए। जैसे अपने यहाँ पे अंबानी, अडानी या फिर हम में से लगा लीजिए, कुछ लोगों के पास बड़े बड़े बंगलोज हैं, अपना कारखाना, दुकान है, तो वो कहते थे नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, लोग काम करेंगे, सारी चीज़ें सरकार की होगी। ठीक। दूसरा, इनका ये मानना था कि उत्पादन और वितरण समाज या राज्य सरकार के हाथ में होना चाहिए, कि उत्पादन के जो साधन है वो भी किसके अंडर में होने चाहिए, सरकार के अंडर में होने चाहिए, वो खेत हो चाहे वो कारखाने हो। ठीक। तीसरा, समाजवाद में राज्य और नागरिक के कर्तव्य और अधिकारों के वितरण पर भी विचार किया गया कि इसमें समाजवाद में राज्य के क्या कर्तव्य है, नागरिक के क्या कर्तव्य है, तो उस पर भी विचारधारा अलग ही कहती है कि इसमें ये कि राज्य का कर्तव्य है कि सभी लोग एक समान हो, नागरिक का कर्तव्य है कि वो अपने कार्य को, जो राज्य ने कार्य सौंपा है उसको ईमानदारी से करें। ये पूंजीवाद और मुक्त व्यापार के खिलाफ थी ये विचारधारा कि पूंजीवाद क्या होता है कि अपनी मेहनत करो और जो आप कमा सकते हो वो आपका होगा, लेकिन ये इसके खिलाफ थी कि इनका मानना था कि इसी से ही तो अमीर गरीब के बीच में भेदभाव पड़ता है। तो ये थी समाजवाद की विचारधारा। क्लियर। अब इसी पर बेस्ड है कुछ आसान से प्रश्न, चलिए उनको सॉल्व करते हैं। पहला हमारा प्रश्न दिया गया, समाजवाद से आप क्या समझते हो? तो समाजवाद एक आर्थिक सामाजिक दर्शन है। समाजवादी व्यवस्था में धन संपत्ति का स्वामित्व और वितरण समाज या सरकार के अधीन में रहता है। समाजवाद निजी संपत्ति पर जो आधारित अधिकारों का विरोध करता है। ओके, तो पहली चीज समझ लीजिए कि ये आर्थिक सामाजिक विचारधारा या दर्शन है। ये धन संपत्ति पर यानी कि जो भी उत्पादन के साधन है उस पर क्या चाहता है, समाज या सरकार का नियंत्रण होना चाहिए। दूसरी विशेषता होगी। तीसरा, ये निजी संपत्ति के विरोधी थे, निजी संपत्ति के खिलाफ थे कि निजी संपत्ति तो होनी चाहिए, क्योंकि ये मानते थे कि सभी समस्याओं की जड़ है यही निजी संपत्ति होती है। क्लियर। तो ये समाजवाद था। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न है समाजवाद की संपत्ति और उत्पादन के अधिकारों पर क्या विचार है, यह हमें बताना है। क्लियर। तो समाजवादी व्यवस्था में धन संपत्ति व उत्पादन के साधनों का स्वामित्व और वितरण समाज या सरकार के अधीन रहते हैं। ओके, इस विचारधारा के अनुसार समाजवाद निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है। क्लियर। तो ये तो हम पहले क्वेश्चन में कर चुके हैं, तो वही चीज़ें रिपीट हुई है। तीसरा हमारा प्रश्न दिया गया, पुरातनवादियों यानी कि रूढ़िवादियों की क्या विचार थे? तो रूढ़िवादी थे वो समाज में बदलाव के खिलाफ थे। वे पुरानी परंपराओं और संस्थाओं में विश्वास रखते थे, जैसे कि वो चर्च के पक्षधर थे, वो राजतंत्र के पक्षधर थे। ठीक। उसके बाद चौथा दिया गया, चौथा प्रश्न है, कि आमूल चूल परिवर्तनवादी थे और उदारवादी थे, उनके विचारों की तुलना करनी है, ओके, कि कैसे वो अलग थे और कैसे वो एक जैसे थे। तो आमूल चूल परिवर्तनवादी यानी कि जो रेडिकल्स थे वो समाज में क्रांति के द्वारा तीव्र बदलाव लाना चाहते कि तुरंत बदलाव लाना चाहते थे वो, ठीक। ये लोग लोकतंत्र और सार्वभौमिक मताधिकार के पक्ष में थे। उदारवादी जो लोग थे वो समाज में बदलाव लाना चाहते, लेकिन कैसे? चरणबद्ध तरीके से, क्रमिक तरीके से, धीरे धीरे बदलाव आने चाहिए। उदारवादी सार्वभौमिक मताधिकार के पक्ष में नहीं थे, ये नहीं चाहते थे कि सब लोगों को वोट डालने का अधिकार मिले, जबकि ये चाहते थे सब लोगों को वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट जो काफ़ी आसान, इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट थी। I hope सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.